हेलो फ्रेंड, स्वागत है Dream Job Adda educational YouTube channel पे। जैसे कि आप सबको पता है, RPF SI और Constable की वैकेंसी आ चुकी है। नेक्स्ट वीक से आपके फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे। तो इस वीडियो में हम लास्ट ईयर क्या कट ऑफ गई थी उसको देखेंगे, ग्रुप वाइज कौन-कौन से ग्रुप में कितनी कट ऑफ गई थी और कैटेगरी वाइज, और इस साल के लिए यानी कि 2024 के लिए आपका क्या सेफ स्कोर रह सकता है इसके बारे में भी हम एनालिसिस करेंगे, ताकि आप उसको एक टारगेट बना के अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर दें ताकि आपका फाइनल सिलेक्शन हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो देखिए, सबसे पहले कुछ चीज़ आपको पता होना चाहिए कि आपका, देखिए इस पॉइंट को हम निगलेक्ट करते हैं। देखिए आपका सिलेबस क्या है, मेन चीज़ आपका सिलेबस हमेशा पता होना चाहिए। आपका 90 मिनट का होगा। यहाँ पर एक चीज़ को और को ध्यान देना, 90 मिनट का और 120 क्वेश्चन होंगे। टोटल आपके 120 क्वेश्चन होंगे, 90 मिनट का होता है और माइनस मार्किंग होती है। इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना। 90 मिनट का देखिए अंकगणित और आपका रीजनिंग और सामान्य जागरूकता, ये सब चीज़ें आपकी आएंगी। सिलेबस आप एक बार देख के स्टडी को स्टार्ट करिएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाएगा आपका, नेक्स्ट पॉइंट जो हो जाएगा वो आप देख सकते हैं कि देखिए अब लास्ट ईयर की कट ऑफ जानने से पहले थोड़ा सा वहाँ की एक वैकेंसी के बारे में भी हल्का सा आप जान लीजिए। तो देखो लास्ट ईयर जो वैकेंसी आई थी वो आपकी लगभग लगभग आपकी थी, देखिए मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट दोनों का, मेल कैंडिडेट में 819 वैकेंसी थी और फीमेल कैंडिडेट जो थी इनकी आपकी 301 वैकेंसी थी। ठीक है, फीमेल कैंडिडेट में आपकी 301 वैकेंसी थी। और यहाँ पर देखिए ग्रुप दिया है, ग्रुप बाय ग्रुप डिवाइड हुआ करती है वैकेंसी आपकी RPF SI और Constable में। ग्रुप ए में ये जोन दिए, 3 जोन दिए हुए हैं, ग्रुप बी में ये सारे जोन दिए हुए हैं और ग्रुप सी के सारे जोन डी और ई और एफ, ये सारी चीज़ें दी हुई है जोन बाय जोन। ठीक है, ग्रुप में डिवाइड रहता है इसका, तो इस चीज़ को भी अपने ध्यान में रखिएगा। अगर आपका जोन या फिर आपको जिस जोन से भरना हो उसको उसमें आप ग्रुप देख लीजिएगा। अब देखिए कितनी वैकेंसी थी टोटल, 819 वैकेंसी और 310 वैकेंसी। ठीक है, लगभग लगभग आपकी 1120 वैकेंसी थी। ठीक है, 1120 वैकेंसी थी आपकी 2018 में। तो 2018 में इतनी वैकेंसी होने के बावजूद आप देखिए कट ऑफ कितना गया, तो उसके बारे में भी हम देख लेते हैं। ठीक है, तो ये आपका कट ऑफ है। ठीक है, फीमेल मेल। ठीक है, फीमेल का आप देख सकते हैं ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप एफ। ठीक है, तो ग्रुप ए की बात करते हैं, पहले हम फीमेल को देख लेते हैं। फीमेल की बात करेंगे, you are का 47 गया था फीमेल में, और एसटी का 38 गया था, एससी का 41 गया था और ओबीसी का जो फीमेल में गया था 46.67। यहाँ पास ईडब्ल्यूएस नहीं था क्योंकि उस समय ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी आई नहीं थी। यही ग्रुप बी में देख सकते हैं 57 गया था, कट ऑफ गया था यूआर की फीमेल का, 43 आपका एससी का, एसटी का गया था, 49 एससी और 49.81 आपका ओबीसी का कट ऑफ था। ये आपका फीमेल का था। देन आप मेल कैंडिडेट का भी कट ऑफ देख सकते हैं। देखिए मेल कैंडिडेट का यूआर का 79.75 और मेल सॉरी देखिए यहाँ पास ओबीसी का कितना हाई गया था, 93.55 गया था, 93.55 गया था ग्रुप ए का, ओबीसी का मेल का। अब देखिए यहाँ पास एक चीज़ समझ में आ रही है कि ओबीसी का ज़्यादा कट ऑफ चला गया किससे, यूआर से। तो इसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ एक ही हो सकता है। देखिए रेलवे में हमेशा वर्टिकल रिजर्वेशन होता है, यदि ओबीसी एससी एसटी ईडब्ल्यूएस के बच्चे अच्छा नंबर लाते तो यूआर में फाइट कर जाएगा, लेकिन इसमें कट ऑफ ज़्यादा जाने का रीज़न यही हो सकता है कि ओबीसी का जो बच्चा रहा होगा वो अपनी कैटेगरी का बेनिफिट ले रहा होगा, यानी कि एज रिलैक्सेशन का बेनिफिट ले रहा होगा। यदि उस चीज़ का बेनिफिट लेते हैं तो इसको सिर्फ ओबीसी में ही काउंट किया जाएगा, ठीक है। मे भी यही रीज़न रहा होगा इस, इसके कारण इसका कट ऑफ इतना गया। एसटी का देख सकते हैं 76.71 और एससी का गया था 77.29। यहीं देखिए ग्रुप बी की बात करते हैं, 87 आपका यूआर का गया था, एससी एसटी का गया था 76, एससी का गया था 83 और ओबीसी का गया था 88। यहाँ पास भी आपका यूआर से ज़्यादा था ग्रुप बी में। ग्रुप एफ में देख सकते हैं आप, ग्रुप एफ में भी देखिए गया था 86.89 गया था यूआर का, एसटी का 68.22 गया था और एससी का जो 70.51, ठीक है, ओबीसी का 84.19। तो यहाँ पास देखिए कट ऑफ कितना ज़्यादा गया था, जबकि 12 इस समय की वैकेंसी का वन तीन गुना वैकेंसी आप मान सकते हैं, ठीक है। 93 हाईएस्ट ओबीसी का गया था, ग्रुप ए का गया था, ठीक है। तो अब देखिए हम यहाँ पास थोड़ा सा देख लेते हैं इस बार की थोड़ा वैकेंसी का हिसाब क्या है इस बार की वैकेंसी का, ठीक है। तो देखिए इस बार की जो आपकी टोटल वैकेंसी थी, एक मिनट थोड़ा सा पेज को शुरू पे लेके चलते हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है। तो देखिए इस बार लगभग लगभग आपकी चार सौ बावन आस के आसपास वैकेंसी, ठीक है, चार सौ बावन एग्जैक्ट मुझे नहीं याद है, आप देख लीजिएगा, इसके आसपास वैकेंसी है, ठीक है। यानी कि वन थर्ड वैकेंसी है जो आपकी 2018-19 में आई थी, उस वैकेंसी का वन थर्ड वैकेंसी है इस बार है। तो कंपटीशन लेवल हाई रहने वाला है, बहुत ही ज़्यादा हाई रहने वाला, इसलिए U R, O B C, और E W S, E W S candidate, ये आप टारगेट आप 95 प्लस का रखिए। 95 प्लस नंबर का आपको टारगेट रखना है। अदर कैटेगरी भी 90 प्लस का टारगेट रख के ही चलिएगा, और भी मे भी इससे ज़्यादा भी कट अप चली जाए, क्योंकि देखिए अब जब भी ग्रुप वाइज बढ़ेगा, अब चार सौ बावन मान लीजिए थोड़ा बढ़ के पाँच सौ भी हो जाती, पाँच सौ वैकेंसी अब ग्रुप वाइज बढ़ेगी तो कितनी कम वैकेंसी होगी। फिर उसके बाद आपका कैटेगरी वाइज भी बढ़ना है तो बिल्कुल बहुत ही बहुत कम वैकेंसी हो जाएंगी। फीमेल का अलग से डिवाइड हो जाएगी, तो समझिए कितनी कम वैकेंसी हो रही है। इसलिए कट ऑफ आप बहुत ही ज़्यादा जाने के चांस है, हाई जाने के चांस। तो 95 का टारगेट आप ये तीनों कैटेगरी रखेंगे। 90 प्लस टारगेट आप एस टी एस सी रख सकते हैं। फीमेल भी आप 90 के आसपास रख सकती हैं, U R O B C E W S की फीमेल। तो इसके आसपास आप पहले से टारगेट रख के चलिए। आप इससे भी ज़्यादा लाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि फाइनल का पता नहीं है, क्योंकि कटे अगर वैकेंसी नहीं इंक्रीज हो रही है तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स आने वाली है बच्चों के लिए। तो वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो इसकी अगर सैलरी वैलरी के बारे में भी जानना है, फिजिकल कैसे होता है, मेडिकल का क्या है, ये चीज़ भी जानना है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, तो उसके भी लिए अलग से हम एक वीडियो बना देंगे। चलिए, थैंक यू.